नमस्कार दोस्तों, मैं जितेंद्र करता हूं आपका बहुत बहुत स्वागत आपके अपने YouTube channel DC mobile solution पे। तो आज मैं EMMC के बारे में कुछ आपको चीज़ें बताऊंगा और ये दोस्तों एक वीडियो नहीं है, ये पूरा एक सीरीज़ होने वाली है। तो आप इस पूरी प्लेलिस्ट को आप देखिए, ठीक है। यहाँ पे आपको जो है यहाँ पे लेसन बाय लेसन आपको मिलेंगे, तो उन लेसन बाय लेसन को आप जो है आपको देखना है। तो इसके लिए आपको हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लेना चाहिए और उसके बाद बेल आइकन को दबा देना ताकि नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। और इस जो पूरे प्लेलिस्ट में आपको यहाँ पे EMMC के बारे में बताया जाएगा, उसकी डीपली नॉलेज आपको दी जाएगी ताकि आपको आसानी रहे EMMC में काम करने के लिए, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे लेसन बाय लेसन होंगे, ये कितने लेसन होंगे मैं कुछ कह नहीं सकता इसके बारे में। तो यहाँ हमारा जो है आज ये फर्स्ट लेसन है। तो यहाँ पे देखिए EMMC के बारे में मैं आपको बताऊंगा। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि जो हमारे फ़ोन्स में जो है मोस्टली यूज़ होते हैं स्टोरेज, वो हमारी EMMC use होती है, EMCP use होती है और हमारी नॉन जो है नॉन जो स्टोरेज है ये यूज़ होती है। ये एक्चुअल में जो चाइनीज़ फ़ोन जो है नए नए आए थे उस समय जो है ये यूज़ होती थी, ठीक है। इसमें रैम अलग से लगाई जाती थी और ये केवल जो है मेमोरी कार्ड की तरह जो है काम करता था। ये आजकल के फ़ोन्स में भी है, आईफोन्स में आपको देखने को मिल जाएगी, लेकिन जो पुराने चाइनीज़ फ़ोन थे उसमें जो है नॉन मेमोरी आपको देखने को मिलती थी, ठीक है। तो इसके ऊपर जो है एक अलग वीडियो बनाएंगे, लेकिन आज हम सिर्फ और सिर्फ बात करेंगे EMMC की, EMCP की और UFS की, जो कि अभी जो है मार्केट में इस समय लेटेस्ट चल रही हैं, ठीक है। नान के ऊपर भी एक वीडियो बनाएंगे, आप उसको भी जाके देख लेगा देख लीजिएगा जब वो बनेगी। तो यहाँ पे देखिए पहले EMMC को किस तरीके से पहचाना जाता है उसके ऊपर हम बात कर लेते हैं। मैंने ये कुछ फ़ोटोज़ क्लिक करें तो मैं आपको उन फ़ोटोज़ में दिखा देता हूँ। देखिए जो EMMC होती है वो थोड़ी सी आपकी रेक्टेंगल शेप में होती है, ठीक है। जो आपका CPU होता है वो बिल्कुल स्क्वायर होता है। अब यहाँ पे कुछ लोग क्या करते हैं कि EMMC के चक्कर में CPU उतार देते हैं। ये कुछ लोग मतलब न्यू होते हैं, वो बिल्कुल उन्हें नहीं पता होता है कि CPU क्या होता है और EMMC क्या होती है। तो मैं आपको बता दूं कि CPU जो होता है वो थोड़ा आपको स्क्वायर मिलेगा, बिल्कुल स्क्वायर मिलेगा, और आपको जो EMMC है वो थोड़ी आपकी रेक्टेंगल शेप में होगी, यानी कि एक साइड में ये जो चौड़ाई है वो कम होगी, एक साइड में जो है इसकी लंबाई थोड़ी ज़्यादा होगी, है ना। तो इस तरीके से आप पहचान सकते हैं। और भी इसके पहचानने के भी तरीके हैं। देखिए जो CPU होता है वो क्वालकॉम, मीडियाटेक, आपका एक्सिनोस होता है। तो इस तरीके की जो कंपनीज़ हैं वो CPU बनाती हैं, हाई सिलिकॉन हुआ, तो वहाँ पे आपको मेंशन करा जाता है। मैं आपको ये आपको आगे दिखाता हूँ। देखिए यहाँ पे जो देख पा रहे होंगे आप क्वालकॉम दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो ये क्वालकॉम यानी कि क्वालकॉम, मीडियाटेक और हाई सिलिकॉन हुआ, एक्सिनोस हुआ, ये हमारे जो है CPUs होते हैं। इससे हम ईजिली पहचान सकते हैं कि CPU कौन सा है और EMMC कौन सी है। EMMC की जो कंपनीज़ हैं उसके बारे में भी मैं आपको बताऊंगा। तो यहाँ पे सबसे पहले मोटी मोटी चीज़, अगर आप न्यू हैं बिल्कुल तो आप इस चीज़ को समझ लीजिए कि जो बिल्कुल स्क्वायर होगा वो हमारा CPU होगा, थोड़ा सा जो रेक्टेंगल शेप में होगा वो हमारी EMMC होगी।
है ना। तो यहाँ पे देखिए ये भी बिल्कुल ये हमारा इस एसपीडी का सीपीयू है, ठीक है। मैंने एसपीडी का नाम पीछे नहीं ले पाया, तो एक एसपीडी ड्रम का भी देखिए ये एसपीडी का सीपीयू है। यहाँ पे शायद आपको साफ मेंशन हो रहा नहीं हो रहा ये मुझे नहीं पता, लेकिन यहाँ पे आपको एसपीडी शायद दिखाई दे रहा है थोड़ा सा, है ना। जो एक्सपीरियंस है उनको शायद ये समझ में आए, लेकिन जो अभी नए हैं उनको शायद समझ में ना आए। तो यहाँ पे देखिए ये EMMC लगी हुई है, है ना। तो इस तरीके से हम जो है इसमें EMMC को पहचान सकते हैं किसी भी बोर्ड में कि EMMC कौन सी है और इसमें सीपीयू कौन सा है, है ना। यही दो जो आईसीज़ हैं यही बड़ी होती हैं फ़ोन्स में, बाकी जो आईसीज़ हैं वो छोटी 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 होती हैं। जो मेन जो आईसी हैं यही दोनों जो है बड़ी होती हैं और ये आपस में बिल्कुल पास पास लगी हुई होती हैं। किसी भी फ़ोन में आप लेंगे तो सीपीयू के साथ EMMC ज़रूर लगी होगी। ऐसा नहीं है कि इस, इस साइड में जो है सीपीयू लगा है और उस साइड में जो है EMMC लगी है, ऐसा नहीं होता है। और अब EMMC को देखिए, हम मैंने आपको अपना ये जो है रिव्यू बोर्ड पे दिखाया, ये जो है प्रीव्यू मैंने आपको बोर्ड पे दिखाया है। अब मैं आपको दिखाता हूँ कि इसका जो पिछला हिस्सा है वो हमको कैसा दिखता है। देखिए EMMC को हम पहचानते हैं बॉल से, ठीक है, वो बीजीए से। यहाँ 186, यहाँ पे इसमें जो अंदर बीजीएज है ना ये 186 हैं, तो हम इसको 186। अब आप कहेंगे कि आपको गिनना नहीं है, आपको एक्सपीरियंस से पता लगेगा कि कौन सी ये जो है EMMC है। इसकी शेप से भी आप पहचान सकते हैं कि कौन सी EMMC है, है ना। ऐसा नहीं है कि आप गिनने बैठ जाओ कि नहीं 186 होंगी तभी 186 होगी। इसकी शेप्स जो है अलग-अलग आपको दिखाई देती हैं और कंपनी ने ये जो है अलग-अलग बनाई हुई हैं ताकि आप जो है एक नज़र में देख के बता सकें ये कौन सी बीजीए है। बीजीए जो कहते हैं वो इनकी अंदर की बॉल्स को कहते हैं। अब ये 186 बीजीए है, ये 221 बीजीए और ये 162 बीजीए है, 169 है, 153 बीजीए है। ठीक है, 169 153 देखने में एक जैसी लगती हैं, बस वही है कि इसकी जो शेप है वो आपकी स्क्वायर थोड़ी सी मिलती है और यहाँ पे 169 है वो बिल्कुल आपको यहाँ थोड़ी रेक्टेंगल शेप में मिलती है। ठीक है, तो इस तरीके से आप 153 169 को पहचान सकते हैं और अंदर की बॉल्स में भी जो है आपको यहाँ पे अलग थोड़ा डिफरेंस मिलेगा। जो साइड में ये जो है बॉल्स आपको, इसका भी कुछ मतलब होता है दोस्तों, और वो वीडियो में आगे हम एक वीडियो बनाएंगे उसके बारे में मैं आपको समझाऊंगा। अभी तो बहुत कुछ है सीखने के लिए, ये तो फर्स्ट वीडियो है, आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा अभी तो, अभी तो स्टार्टिंग है। और यहाँ पे देखिए अब ये जो EMMC है और EMCP में क्या फ़र्क होता है वो मैं आपको बता देता हूँ। देखिए जो 153 है ये EMMC है, ठीक है, और 221 है ये EMCP है। इन दोनों में क्या डिफरेंस होता है वो आप अभी देखिए। यहाँ पे देखिए मैं इसको ओपन करता हूँ, ये EMMC होता है एम्बेडेड मल्टीमीडिया कार्ड, ठीक है, ये एक मल्टीमीडिया कार्ड की तरह काम करता है। इसमें जो है हमारी रैम वगैरह यूज़ नहीं होती, केवल ये जो है रोम होती है। ये जिस फ़ोन में लगी हुई होगी वहाँ पे एक रैम भी लगाई जाती है, वो अलग से लगाई जाती है, तब इसको जो है पूरा एक्सेस मिलता है। अब एमसीपी जो होती है हमारी, इसमें जो है हमारा मल्टी चिप पैकेज होता है, यानी कि इसमें हमारे डी डी आर रैम वगैरह होती हैं, ठीक है। ये जो है अगर हमारी किसी फ़ोन में EMMC लगी होगी तो ये जो है एम सी पी अलग से लगी होगी जिसमें हमारी रैम होती है, है ना। अगर अब अब जो जनरेशन है उसमें E M M E M C P आ चुकी है, लेकिन हम जो है कभी भी नाम लेते हैं तो EMMC का ही लेते हैं। तो वही वाली बात है, जैसे जैसे पहले जो कोलगेट्स वगैरह आती थी तो कोलगेट आती थी तो कोलगेट कोलगेट ही होती थी, फिर उसके बाद जो है क्लोज़अप आने लगा या फिर कोई और कंपनी आने लगी तो फिर भी हम जो है उसको कोलगेट ही बोलते हैं। तो यही है इसके साथ है, हम कभी भी E M E M C P को कभी भी EMCP नहीं बोलते हैं, EMMC बोलते हैं, है ना। लेकिन इसमें क्या हो गया कि जनरेशन चेंज हुई और इसमें जो है रैम भी इसी के अंदर इनबिल्ड कर दी गई, यानी ROM and ROM and ROM and RAM जो है इसी के अंदर जो है कर दी गई। तो यहाँ पे इसकी जो फुल फॉर्म है वो एम्बेडेड मल्टी चिप पैकेज है, जिसमें कि आपको M C P E M M C दोनों का पैकेज एक ही में मिल जाता है और ये आपकी two fifty four B G A और two twenty one B G A में दोनों में है, ठीक है। लेकिन जब हम इसकी प्रोग्रामिंग वगैरह करते हैं तो रैम से हमारा कोई लेना देना नहीं होता है, हमें जो है इसी की तरह इसकी जो है प्रोग्रामिंग करनी पड़ती है, है ना। वो मैं सारी चीज़ें अभी आप आगे सीखेंगे, अगली वीडियोस जो आएंगी, इसके जो अगले लेसन आएंगे उसमें जो है आपको इन चीज़ों के बारे में समझ में आएगा। लेकिन आज हम कुछ बेसिक्स के बारे में समझने की कोशिश कर रहे हैं। आई होप मैं आपको समझाने में थोड़ा कामयाब हो रहा हूँ। अब अब जो जनरेशन और चेंज हुई उसके बाद जो है यूएफएस आ गया, ठीक है। EMMC और EMCP ये तो ये जो है हमारे मिड रेंज फ़ोन्स में आने लगे। उसके बाद थोड़ा अभी अपग्रेड हुआ, जो हमारे फ्लैगशिप लेवल के फ़ोन्स आए उसमें जो है हमें यूएफएस देखने को मिला। यूएफएस जो है बिल्कुल EMMC की तरह ही काम करता है, स्टोरेज का काम करता है। जैसे इसमें हम स्टोरेज करते हैं अपना ऑपरेटिंग सिस्टम हुआ या फिर हमारा जो भी कोई हमारा मल्टीमीडिया हो, जो भी हमारी जो चीज़ें होती हैं वो जो है जाके स्टोर होती हैं EMMC में। उसी तरीके से जो है हमारा यूएफएस में होती हैं। लेकिन इसके जो अंदर पार्टीशन होते हैं वो दोस्तों अलग-अलग होते हैं, ठीक है, जो डिफ़ॉल्ट पार्टीशन होते हैं। अब ऐसे तो आप, आप ये कहेंगे कि नहीं EMMC को हटा दीजिए और हम उसमें जो है जंपर एक जो मल्टीमीडिया कार्ड होता है, यानी कि एक चिप कार्ड हुआ, ठीक है, एक, तो हम उसके जंपर लगा के उसमें लगा देंगे तो फ़ोन ऑन हो जाएगा। ऐसा नहीं है, कंपनी जो है इसमें एक डिफ़ॉल्ट पार्टीशन जो है करे जाते हैं जो कि EMMC में अलग होते हैं और आपकी यूएफएस में अलग होते हैं, ठीक है। EMMC में G P one, G P two इस तरीके के पार्टीशन होते हैं, यूज़र एरिया अलग होता है, वो भी आपको आगे आने वाले वीडियोस में आपको पता लगेगा। सारी चीज़ें मैं आपको एक वीडियो में नहीं बता सकता, नहीं तो आप कंफ्यूज हो जाएंगे। उसी तरीके से यूएफएस में LON one, LON two, LON three होते हैं। ये जो डिफ़ॉल्ट पार्टीशन होते हैं जो कि एक मेमोरी कार्ड से इन दोनों आईसीज को अलग बनाते हैं, नहीं तो हम जो है एक आईसी पे जंपर लगा के जो है फ़ोन को ऑन कर सकते हैं, ठीक है। वो पार्टीशन को हम ना तो डिलीट कर सकते हैं, हाँ क्लीन ज़रूर कर सकते हैं, इरेज कर सकते, क्लीन ज़रूर कर सकते हैं, लेकिन उसको बिल्कुल डिलीट नहीं कर सकते उन पार्टीशनों को, है ना। तो वो जो है आ, उनके ऊपर भी, उसके ऊपर दोस्तों अगली वीडियो होगी, लेकिन उसके ऊपर हम अभी बात नहीं करते। तो यहाँ पे देखिए यूएफएस जो आगे टेक्नोलॉजी आई तो वहाँ पे जो है यूएफएस आ गया। अब यूएफएस EMMC से ज़्यादा पावरफुल है, ज़्यादा फास्ट वर्क करता है, ये थोड़ी महंगी भी पड़ती है। इस वजह से जो है आपको मिड रेंज फ़ोन्स में EMMC देखने को मिलती है, जो उससे अच्छे फ्लैगशिप लेवल के फ़ोन्स होते हैं उसमें आपको यूएफएस देखने को मिलती है, ठीक है। इसकी जो है अभी मैं आपको एक चीज़ और दिखाता हूँ इसमें, देखिए EMMC आपको इस तरीके से हार्ड डुप्लेक्स रीड और राइट मिलती है, यानी कि एक ये जो यहाँ पे होस्ट है, ये होस्ट मीन्स आपको होस्ट कह सकते हैं जिसको, जो इसको EMMC को होस्ट कर रहा है सीपीयू वगैरह, ठीक है। वो जब इस पे आपको इसको जब आदेश देता है होस्ट, तो केवल और केवल EMMC एक बार में रीड कर सकती है, या फिर वो दूसरे जब आदेश आएगा उसको राइट करने का तब वो रीड राइट कर सकती है। वो दोनों काम एक साथ नहीं कर सकती EMMC, ठीक है। EMMC में ये दिक्कत रहती है। और आपको इस चीज़ से मैं आपको बता दूं, देखिए जैसे पहले होता था कि एक डीवीडी की जो कैसेट होती थी, और आप EMMC को एक डीवीडी की कैसेट मान सकते हैं और यूएफएस को आप एक मेमोरी कार्ड मान सकते हैं, ठीक है। तो जो डीवीडी की कैसेट्स होती थी उसमें जो है आपको इतनी अच्छी क्वालिटी नहीं मिलती थी, कई बार हिचक पिचक हो जाती थी और उसमें इतनी अच्छी आपको स्पीड नहीं मिलती थी, इतना अच्छा उस, उसमें आपको रिस्पॉन्स नहीं मिलता था। वही इसमें तरीका है यहाँ पे यूएफएस को। और यहाँ पे अब मैं आपको थोड़ा और एडवांस ले चलता हूँ। आपको मैं जो कंप्यूटर में हार्ड ड्राइव लगी होती है, हार्ड ड्राइव आप देखते होंगे कि हार्ड ड्राइव थोड़ी आवाज़ भी करती है और थोड़ा स्पीड भी उसकी जो है कम होती है, लेकिन जो एसएसडी होती है जो कि आईसीज वगैरह, क्योंकि आईसीज वगैरह होती हैं उसमें, और एसएसडी जो है ईएम जो उसकी हार्ड डिस्क है उससे बहुत फास्ट काम करती है। उसी तरीके से यहाँ पे टेक्नोलॉजी चेंज हुई, अब थोड़े महंगे फ़ोन्स में जो है आपको यूएफएस देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे EMMC से यूएफएस के जो है स्पीड थोड़ी हाई होती है, थोड़ी नहीं बहुत कई गुना हाई होती है। तो यहाँ पे देखिए पैरेलल एक्स एट इंटरफेस, यहाँ पे आप रीड और राइट एक साथ नहीं कर सकते। एक बार आपको यहाँ पे एक बार में आप रीड कर सकते हैं या फिर एक बार में राइट कर सकते हैं, हाफ डुप्लेक्स रीड और राइट। अब यहाँ पे यूएफएस में आप देखेंगे सीरियल इंटरफेस है, ठीक है। यहाँ पे फुल डुप्लेक्स मिलता है हमें रीड और राइट करने का, यानी कि एक भी बार में हम रीड और राइट कर सकते हैं और फुल बहुत अच्छी स्पीड में कर सकते हैं, और इसकी जो स्पीड है वो बहुत फास्टर होती है, ठीक है। लेकिन इसको जो दोस्तों प्रोग्राम करने का तरीका अलग अलग होता है, उस तरीके के बारे में हम आगे बात करेंगे। तो यहाँ पे आप EMMC और यूएफएस के बारे में समझ गए होंगे, ठीक है। और मैं कुछ और चीज़ें आपको दिखाना चाहूँगा। देखिए इस जो EMMC और यूएफएस होती है इसकी जनरेशन जो है चेंज होती रहती है। जैसे कि हमारे फ़ोन्स में अपडेट आते रहते हैं, कभी नोट सेवन आ गया, कोई नोट सेवन प्रो आ गया, नोट सेवन प्रो कुछ और आ गया, नोट सेवन एस आ गया। तो इसी तरीके से जो फ़ोन्स के हिसाब से भी इनकी जो है जनरेशन चेंज होती रहती हैं। अब आप देखेंगे कि देखिए E M M C five point four point five हुई, तो इसकी जो देखिए स्पीड में देखिए आप देखेंगे इसकी स्पीड में जो है डिफरेंस हुआ, यानी कि ये टेक्नोलॉजी चेंज होती रहती है समय बाई समय से, ठीक है। लेकिन हमारी जो EMMC का प्रोग्रामिंग करने का तरीका है वो चेंज नहीं होता है। EMMC को हम उसी तरीके से प्रोग्राम करेंगे और यूएफएस का अगर जनरेशन चेंज होती है तो होने दो, वो जो है हम उसी तरीके से काम करेंगे। वो उसके हार्डवेयर पे काम करते हैं, उसके हार्डवेयर को जो है चेंज करते हैं। तो यहाँ पे देखिए E M M C five point one की मैं आपको स्पीड दिखाऊँ, यहाँ पे आप देख पा रहे हो आई ओ पी एस, यानी input output process per second. इसकी जो फुल फॉर्म होती है input output process per second. तो यहाँ पे आप देखेंगे, देखिए 5.1 में जो कि लास्ट जन ला उसकी EMMC की 5.1 के बारे में बात कर रहा हूँ, तो यहाँ पे देखिए यहाँ पे 11000 हैं, ठीक है, input output process per second. और यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे UFS 3.0 में देखेंगे तो अट्ठावन हज़ार हैं, ठीक है। इसका मतलब कि इससे आप मान सकते हैं तो छः गुना ज़्यादा, ठीक है। तो आप देख सकते हैं कि कितनी स्पीड जो है इसकी हाई होती है यूएफएस की, ठीक है। तो यहाँ पे आपको जो मिड रेंज फ़ोन है, जाने की पंद्रह हज़ार से जो नीचे नीचे के फ़ोन हैं उसमें आपको EMMC देखने को मिलेगी, जो बीस हज़ार से या फिर उससे ऊपर जो फ़ोन हैं उसमें आपको यूएफएस देखने को मिल सकती है, ठीक है। कि यूएफएस थोड़ी महंगी चिप होती है, इस वजह से जो है यूएफएस आपको अच्छे फ़ोन्स में जो है यूज़ होती है। तो यहाँ पे आप ये समझ गए होंगे कि EMMC क्या होती है, यूएफएस क्या होती है, ठीक है। इसके पार्टीशनों के बारे में हम आगे बात करेंगे, बहुत सारी चीज़ें दोस्तों आने वाली हैं। तो वीडियो को आप बिल्कुल लाइक करिए, वीडियो को लाइक ज़रूर कर दिया करो और चैनल को सब्सक्राइब कर लिया करो ताकि अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंच सके। तो देखिए यहाँ पे EMCP के बारे में देखिए एक ये डायग्राम मैं आपको दिखाता हूँ। EMCP जो होती है वो EMMC controller flash होती है और इसके साथ आपको LPDDR यहाँ पे देखने को मिलती है। दोनों को जब हम मिक्स करेंगे तो EMCP जो है तैयार हो जाती है, है ना। लेकिन हमारी जो प्रोग्रामिंग के करने के दौरान जो है हमें इसका DDR का कोई काम नहीं रहता, वो आपको केवल और केवल जब फ़ोन में हम यूज़ करेंगे तभी उसका जो है वर्क रहता है। तो बहुत सारे आपके सवाल होंगे, वो सारी चीज़ें आपको क्लियर कर दी जाएंगी, जैसे कि आप EMMC किस तरीके से चेंज कर सकते हैं, कौन सी उसकी कंपेटेबल आईसी है, या फिर और भी इसकी डिटेल जो इसके जो पार्टीशन होते हैं EMMC में कौन से होते हैं, यूएफएस में कौन से होते हैं, उनकी कंप्लीट डिटेल किस तरीके से काम करते हैं, वो सारी चीज़ें आपको यहाँ पे हमारे इस चैनल पे जो है मिलेंगी। तो आज के लिए वीडियो में कुछ इतना ही था, और वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक ज़रूर कर देना, चैनल पे नए हो सब्सक्राइब कर लेना, दबा देना बेल आइकन को ताकि अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंच सके।